नमस्कार दोस्तों, सूर्य का कन्या राशि में गोचर 17 सितंबर 2023 को हो रहा है। सूर्य एक बेहद प्रमुख ग्रह है हमारे ज्योतिष शास्त्र में, पूजनीय ग्रह है जिनको हम रोज अपनी आंखों से देखते हैं। सूर्य ऊर्जा है, ताकत है, सूर्य आग है, सूर्य पिता है, सूर्य गुरु है, जो भी हमसे बड़ा है वो सूर्य है। सूर्य एक शासक ग्रह है, सूर्य राजा है, सूर्य सभी ग्रहों पर राज करता है। जब सूर्य उगता है तो लाखों हजारों करोड़ों तारे छुप जाते हैं, चंद्रमा भी छुप जाता है, अकेला इस पूरे आसमान पे सूरज का राज होता है। तो जिनका भी सूरज अच्छा होता है वो अपनी फील्ड में राज करते हैं। सूर्य के अंदर घमंड भी है, अहंकार भी क्यों ना हो, जब इतनी बड़ी सफलता किसी के साथ होती है तो उसके शरीर पर, उसकी बातों में थोड़ा बहुत घमंड अहंकार अच्छा लगता है, लेकिन घमंड अहंकार इतना ना हो जाए कि आपको लोग बुरा कहने लगे। एक कैलिबर पे एक थोड़ा सा गुस्सा, एक ठाट बाट सूट करती है। तो सूर्य जिनका अच्छा है उनके अंदर थोड़ी सी पंचुअलिटी होती है। सूर्य जिनका अच्छा है वो लोग वक्त के पाबंद होते हैं। सूर्य जिनका अच्छा है उनके अंदर ऑर्डर देने की क्षमता है, वो बड़ी बड़ी चीज़ों पर लीड करते हैं। और जिनका सूर्य खराब है वो आलसी होते हैं। अब जितने भी लोग बारह बारह बजे सो के उठते हैं सबका सूर्य खराब है। आप देख लीजिए, जितने भी लोग बारह बजे ग्यारह बजे सो के उठते हैं, ऐसे लोग नौकरी करते रह जाते हैं, कभी बिजनेस विजनेस नहीं कर पाते, या फिर नौकरी भी करते हैं तो बस एक निम्न स्तर की। और जितने बड़े बड़े लोग नौकरी के पदों पर बैठे हैं वो सुबह छः बजे उठकर एक्सरसाइज करते हैं, अपना काम करते हैं, अपनी दिनचर्या को चलाते हैं। और जितने आलसी लोग हैं वो बारह बारह बजे तक सोते रहते हैं। यही फर्क है अमीरी और गरीबी का। कभी भी आप देख लीजिएगा, नाइन्टी परसेंट देर से सोने वाले व्यक्ति एक लिमिटेड सैलरी की नौकरी करते रहते हैं सारे जीवन में। तो अगर आपको भी अपने जीवन में खूब पैसा, खूब तरक्की, खूब मान सम्मान कमाना है तो सूर्य को जरूर मजबूत बनाइए। सूर्य जो है वो बहुत ही बेहतरीन ग्रह है। अगर ये अच्छा हो गया तो फिर आप राज करने वाले हैं। तो 17 तारीख को सूर्य का परिवर्तन होगा। 17 सितंबर 2023 को सूर्य सात बजकर ग्यारह मिनट पर सूर्य अपनी राशि को छोड़कर कन्या राशि में जाएंगे, पूरे एक साल के बाद, तीन सौ पैंसठ दिन के बाद। और ये बुध की राशि है, बुध से सूर्य का रिश्ता अच्छा माना गया है। तो अब आपकी राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ, अच्छा या बुरा, और क्या उपाय होंगे ये भी बताने वाला हूँ। तो चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं सूर्य का या कन्या राशि में परिवर्तन आपकी राशि को क्या शुभ क्या अशुभ फल देने वाला है, और शुभ फल को बढ़ाने के और अशुभ फल को घटाने के हमें क्या उपाय करने चाहिए। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और फट से अपनी राशि के बारे में सुनना शुरू करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखिएगा। अब आपकी राशि की बारी और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित है। अब ध्यान से सुनिए अपनी राशि के बारे में, सूर्य का परिवर्तन आपके लिए क्या लेकर आया है। मकर राशि के जातकों के लिए सूर्य आठवें घर का शासक है और मकर राशि के स्वामी शनि के साथ उसकी आ, क्या कहते हैं, थोड़ी सी दुश्मनी है, दोनों पिता पुत्र है। ऐसे पिता पुत्र जिनकी आपस में कम बनती है। तो अब कन्या राशि में जब आएगा तो नौवें घर में आएगा, यानी देवगुरु बृहस्पति के घर में आएंगे सूर्यदेव। तो नवा घर धर्म का है, पिता का है, लंबी दूरी की यात्रा का है, भाग्य का है। तो मकर राशि के जातकों के लिए कन्या राशि में सूर्य का यह गोचर कुछ अच्छे तो कुछ बुरे परिणाम देगा। सूर्य की स्थिति आपको लंबी यात्राएं कराएगी, वो बिजनेस की भी हो सकती है, घरेलू भी हो सकती है, व्यापार की भी या परिवार की भी या नौकरी की भी। स्वभाव आपका होगा दया दृष्टि वाला, आप दूसरों पर दया करेंगे क्योंकि नवे भाव में है, दया जागृत होगी मन में, थोड़े से कहते हैं धार्मिक और दयालु बन जाएंगे आप। आपके परिवार से आपका बड़ा प्यार बढ़ेगा। पिता से थोड़ी सी अनबन हो सकती है। आपके अंदर नेतृत्व करने की एक अद्भुत क्षमता होगी। गृहस्थ जीवन भी आप जिएंगे और अध्यात्म वाला जीवन भी जिएंगे, यानी योगी भी होंगे और भोगी भी होंगे। योगी एंड भोगी दोनों का मिश्रित फल आपको यहाँ पर मिलेगा। सदाचार स्वभाव आपके अंदर कूट कूट कर भरा होगा। हाँ, स्वभाव से आप कुछ गुस्सैले भी हो सकते हैं, फिर भी अपनी जो आपकी तरीका है बातचीत करने का, उससे लोगों को खुश रख पाएंगे। आपके पास विभिन्न तरीकों के साधन होंगे, सुख होगा, वाहन होगा, घर वगैरह भी मिल सकता है, नौकर चाकर भी आपको मिल सकते हैं। ज्योतिष, अध्यात्म, इन सब चीज़ों के जानकार हो सकते हैं। कानून संबंधी विषय के जानकार हो सकते हैं, कानून संबंधी पढ़ाई की शुरुआत कर सकते हैं। पहले से कानून संबंधी विषय से जुड़े हैं तो और अच्छा हो सकता है। कुछ कानूनी किताबें बेचने वाले, कानूनी प्रोडक्ट बेचने वाले आप अच्छे इंसान हो सकते हैं। जैसे जैसे उम्र बीतेगी, बीस इक्कीस साल के जो लोग हो चुके हैं उनकी समस्याएं थोड़ी कम होंगी। जो सोलह सत्रह अठारह साल के लोग हैं उनको थोड़ा सा ये गोचर मुश्किल देगा मकर राशि वालों को। जिस क्षेत्र में जाएंगे वहां पे आपको सम्मान भी मिलेगा। सूर्य आपकी शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग करेगा, आपको उच्च शिक्षा दिलाएगा। आप ज्योतिष कर सकते हैं, पामिस्ट्री कर सकते हैं, टेरो कार्ड रीडिंग कर सकते हैं, भारतीय ज्योतिष सीख सकते हैं, और भी जो भी ज्योतिष से संबंधित विषय, फेंग शुई वगैरह ये सब भी सीख सकते हैं, रेकी वेकी भी सीख सकते हैं। या आप योग, अध्यात्म, धर्म, ग्रंथ, इनके ऊपर कोई रिसर्च कर सकते हैं। छोटे भाई बहनों के साथ, परिवार के साथ कहीं तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं। और बस पिता से सम्मानपूर्वक बात करिएगा।
स्वास्थ्य थोड़ा सा बिगड़ सकता है, ध्यान रखिएगा। सूर्य कन्या राशि में होंगे तो आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएंगे, आपकी टीम को बढ़ाएंगे, आपकी कम्युनिकेशन को बढ़ाएंगे, आपकी शौक और आपकी रुचियां भी बढ़ेंगी। तो कुल मिलाकर आपके जीवन में, आपके भाई बहन के जीवन में, आपके पारिवारिक जीवन में खुशहाली यहाँ पर सूर्य लेकर आ रहे हैं। विदेश जाना चाहते हैं तो भी आपके लिए समय अच्छा बना हुआ है और आपके पुत्र संतान को लेकर पिता पुत्र की अनबन बनी रहेगी। अगर देखिए यहाँ पे एक उपाय पहले ही बता देता हूँ, अगर आपको बहुत कुछ अच्छा करना है तो अपने पिता का आशीर्वाद लेकर घर से निकलें, उनका आशीर्वाद लेकर किसी काम की शुरुआत करें, उनसे रिश्ते अच्छे रखें, काफ़ी हद तक रिजल्ट आपको अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। नौवां घर धर्म और विचारधारा का है, तो सूर्य अगर यहाँ पर मजबूत हुए तो आप अध्यात्म की तरफ चले जाएंगे और आपके पिता को भाग्यशाली बना देगा। देखिए यहाँ पर पिता से आपकी अनबन हो सकती है, लेकिन पिता का भाग्य भी चमकेगा। अनबन होना एक अलग बात है और पिता का नौकरी में, व्यवसाय में एक भाग्य चमकना एक अलग बात है। तो आपके अंदर कई सारी चीज़ों का ज्ञान होगा। मैंने बोला ना, कानून से संबंधित, लॉ से संबंधित जो भी लोग हैं, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उनका बहुत अच्छा काम चलने वाला है। आप देश दुनिया की चीज़ों को जानने वाले हो सकते हैं। आपके अंदर आपके अंदर बहुत कुछ जानने की इच्छा भी इस समय में जागृत होगी। धर्म के मार्ग को आप तहरीर देंगे। अगर मान लीजिए किसी का सूरज खराब है तो पिता पुत्र की खूब लड़ाई होगी, ईर्ष्या होगा, मन में अभिमान होगा, बदनामी होगी, पिता के साथ संबंधों से नुकसान हो सकता है। कई बार होता है ना, पिताजी ने अपनी संपत्ति से बेदखल कर दिया। अगर किसी का सूर्य खराब होगा तो पिताजी ने कहा मैं तुम्हें दूर हो जाऊं मेरी नज़रों से, ना कुछ इस तरीके की तकलीफें उन लोगों को आ सकती है जिनका सूर्य खराब होगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो आप भाग्यशाली हैं। नेक स्वभाव के अगर हुए, अच्छे स्वभाव के हुए, सबके साथ अच्छा व्यवहार किया तो पारिवारिक जीवन, व्यवसायिक जीवन बहुत अच्छा होगा। दूसरों की आप मदद करेंगे, भाइयों की मदद करेंगे, बड़ा परिवार हो सकता है आपका। विदेश जाने के प्रबल योग हैं, यात्राओं के प्रबल योग हैं और क्या कहते हैं, विदेश जाने के लिए आप कोई नंबर दो का रास्ता मत अपनाइएगा और अपने विचार के आप पक्के होंगे, धर्म के पक्के होंगे। हाँ, थोड़ा सा वहमी स्वभाव हो सकता है। बहुत ज़्यादा क्रोधित होना, बहुत ज़्यादा प्यार करना, दोनों ही आपके लिए नुकसानदायक है। एक एवरेज बना के रखिएगा, ना किसी के प्रति एकदम पिघल जाइएगा मोमबत्ती के तरीके से, ना किसी की तरीके से मोमबत्ती की तरीके से हार्ड हो जाइएगा। तो जैसा मौका हो वैसे बदलना पड़ेगा। और चांदी और कच्चे दूध का दान कर सकते हैं आप यहाँ पर। चावल चावल, चांदी या दूध का दान करें। पीतल के बर्तनों का उपयोग करें, पीतल के बर्तन में खाना खाएं और बंदरों को गुड़ खिलाएं, तो इससे आपका सूर्य मजबूत होगा। अपने वादों के पक्के बने रहें। तो सूर्य एक अहम भूमिका नवम भाव में निभा रहे हैं और आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं आपके भाग्य में अब बढ़ोतरी होती हुई दिखाई पड़ेगी। Makar Rashi वालों के ऊपर साढ़े साती का भी प्रभाव है, अब कुछ राहत उन्हें जरूर मिलेगी। हाँ, पिता पुत्र या पिता समान व्यक्ति से रिश्ते बिल्कुल भी खराब मत करिएगा। हाँ, पिता की तरक्की होनी तय है, लेकिन रिश्तों में गड़बड़ी हो सकती है। तो ये उपाय थे, ये उपाय कर लीजिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य खराब है तो तुरंत जन्म कुंडली की जांच कराएं, अपने सूर्य को मजबूत करें। मजबूत सूर्य ही आपको तरक्की दे सकता है। हरिओम, नमस्कार।